Guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और आज की tarot card reading में क्या एनर्जीज है आपके पर्सन की देखेंगे tarot card में। सो, आज ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि आप दोनों के बीच में जो रियूनियन है वो कब तक होगा। Thirdparty अगर आपके बीच में है इस समय पर, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में आप हैं, तो क्या सिचुएशन होने वाली है आपकी, आपके पर्सन की एनर्जीज आपके लिए क्या है, उनके दिमाग में आपके लिए क्या चल रहा है, इस चीज़ को tarot card में देखेंगे। सो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। एंड जनरल रीडिंग है और टाइमलेस रीडिंग है। जनरल रीडिंग है तो आप सभी लोग इस tarot card reading को देख सकते हैं, नो प्रॉब्लम। और टाइमलेस रीडिंग है so no time boundation. Reading resonate करे तो देखिए, रेजोनेट नहीं करती है तो रीडिंग को छोड़ सकते हैं, सो नो प्रॉब्लम। ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव रहें, अच्छा सोचें, अच्छे कर्मा पर बिलीव करें, हमेशा अच्छा सोचें एंड कर्मा पर बिलीव करें। एंड रीडिंग देखने से पहले यूनिवर्स को ज़रूर याद करें, then person का नाम लें। सो अभी मैं कैंडल जला लेती हूँ, सो कीप पेशेंस। सो यहाँ पर मैंने कैंडल जला ली है। सो अभी की एनर्जी, सबसे पहले आपके पर्सन की करंट एनर्जीज को देखते हैं। आपके पर्सन की करंट एनर्जीज इस समय जो आ रही है वो कहीं ना कहीं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वालों के लिए है। काफ़ी ज़्यादा आपके पर्सन जो है वो आपके बारे में सोच रहे हैं, ओवर थिंकिंग यहाँ पर मुझे उनकी एनर्जीज में दिख रही है। किसी चीज़ को लेकर बहुत गहराई से सोच रहे हैं, किसी डिसीज़न को उन्होंने लिया है, हो सकता है कि कुछ ऐसा डिसीज़न लिया हो जो शायद आपको नहीं अच्छा लग रहा हो, या फिर मूव ऑन कर लिया हो आपसे, या कुछ ऐसा सोच रहे हैं वो आपसे दूर जाने के बारे में, लाइक that. तो यहाँ पर इन चीज़ों के बारे में आपके पर्सन जो है ना वो ओवर थिंकिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, शो हो रहे हैं, गहराई से सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा गहरा सोच रहे हैं आपके पर्सन। डीप थिंकिंग है इनकी इस समय पर आपको लेकर, आपके रिश्ते को लेकर। ये पर्सन बहुत ज़्यादा अकेलापन फील कर रहे हैं, स्ट्रक हो चुकी है इस समय इनकी एनर्जीज, जो कि आ, किसी दबाव में, किसी प्रेशर में भी हो सकती है, किसी फैमिली का दबाव या फैमिली का प्रेशर या बर्डन। ब्लॉक कम्युनिकेशन यहाँ पर कैंडल वैक्स में जो एनर्जीज आ रही है, ब्लॉक कम्युनिकेशन यहाँ पर शो हो रहा है। और इनकी साइड से मैं देख रही हूँ, इनकी साइड से जो एनर्जीज आ रही है, इनकी साइड से उस एनर्जीज में एक ऐसी सिचुएशन दिखाई दे रही है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल है।
एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मुझे लग रहा है कि आप लोग मैरिड कपल हो सकते हो या फिर आप आपकी शादी हो सकता है कि आपने इन पर्सन से शादी की हो और उस शादी को आपने सामने लेकर नहीं आया है, आपने उन शादी को हाइड करके रखा हुआ है, ठीक है। लेकिन फीलिंग्स में यहाँ पर जो मैं देख रही हूँ, फीलिंग्स में यहाँ पर मुझे लव दिख रहा है, प्यार भी दिखाई दे रहा है आप दोनों के बीच में। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके पर्सन I think आपसे हाइड कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा हाइड कर रहे हैं, जो शायद उन चीज़ों की आपको क्लैरिटी भी नहीं मिल रही होगी उनके साइड से। बिल्कुल ऐसा लग रहा है एनर्जीज़ को देखकर कि एकदम सारी चीज़ों को छुपा के रखा है, बता नहीं रहे हैं, शो नहीं कर रहे हैं। जो डिसीज़न उन्होंने लिया है, अगर कुछ ऐसा डिसीज़न लिया है कि वो आपसे मूव ऑन कर लेंगे और वो इस रिश्ते को तोड़ देंगे, ख़त्म कर देंगे, तो एनर्जीज़ यहाँ पर कह रही है कि वो किसी बर्डन, किसी प्रेशर में लिया है, लेकिन ये पर्सन आपकी लाइफ में लौट आएंगे। मतलब कहीं ना कहीं अगर मैं देखूँ तो आ, इनकी एनर्जीज़ आपके लिए जो दिख रही है मुझे, जो शो हो रही है मुझे, वो आप लोगों को दूर नहीं आ, होने दे रही है। मतलब एनर्जीज़ क्या हो रही है ना कि बांध के रख रही है। कुछ लेटर्स मेरे को यहाँ पर जो है वो शो हो रहे हैं, मैं लेटर्स के बारे में आपको बताना चाहूँगी। अल्फ़ाबेट शो हो रहे हैं। पहले तो मुझे हार्ट बनता हुआ दिख रहा है, पर वो हार्ट ना ब्रेक होता हुआ दिख रहा है। तो I think कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिससे आपका दिल टूट रहा है, ब्रेक हो रहा है। एनर्जीज़ यहाँ पर ऐसी आ रही है कि हार्ट ब्रेक होना या बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होना, माइंड में बहुत स्ट्रेस होना। Alphabet A, alphabet C, alphabet S और अल्फ़ाबेट पी यहाँ पर बहुत तेज़ी से शो हो रहे हैं। अल्फ़ाबेट ए और B, C, N, R, M यहाँ पर शो हो रहा है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप यहाँ पर दिख रहा है मुझे। तो लॉन्ग डिस्टेंस में दो चीज़ें यहाँ पर निकल कर आ रही हैं, या तो आप लॉन्ग डिस्टेंस में हो अभी आ, मतलब, या फिर आपका अभी हो चुका है, क्योंकि सिचुएशन जो दिख रहा है वो लॉन्ग डिस्टेंस वाला, जो कभी कभी सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि इतनी दूरियों का, इतना मीलों का फासला हो जाता है साथ में रहते हुए भी कि ये पता नहीं चलता है कि मतलब साथ में रह रहे हैं या कहीं दूर पर हैं। तो यहाँ पर दो तरीके के डिस्टेंस दिख रहे हैं। एक तो हो सकता है कि आप किसी अलग अलग जगह पर रह रहे हो, किसी अलग अलग जगह प्लेस पर रह रहे हो, किसी और कंट्रीज़ में रह रहे हो, किसी बाहर की कंट्री में रह रहे हो, वो किसी अदर कंट्री में अदर प्लेस पर रह रहे हो, या फिर किसी एक घर में रहकर भी आप लोगों के बीच में जो फासला है वो मीलों का हो गया है, दूरियों का हो, दूरियां इतनी ज़्यादा आ गई हैं आज आपके बीच में।
लेकिन एनर्जीज़ यहाँ पर ये कह रही है कि फ्यूचर की एनर्जीज़ में यहाँ पर चेंजेस हैं और ये पर्सन जिस तरीके से आपसे मूव ऑन किया है इन्होंने, या जिस तरीके से ये आपके लाइफ से मतलब गए हैं या फिर जा रहे हैं, या फिर ऐसा कुछ है कि मतलब ये इन्होंने रिश्ता ही तोड़ दिया है, तो ये जो रिलेशनशिप है आपका ये टूटेगा नहीं। मुझे जो एनर्जीज़ मिल रही है उस एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग आप लोगों के बीच में रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी आगे तक बढ़ता हुआ दिख रहा है। मतलब आप प्रॉब्लम्स, आप ऐसे समझ लीजिए कि आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स शो हो रही हैं, बट वो प्रॉब्लम्स यहाँ पर कहीं ना कहीं इस तरह की नहीं दिख रही हैं जिसमें आ, पूरी तरीके से डिस्टर्ब हो जाए रिलेशनशिप। इनके और आपके बीच में जो रिलेशनशिप है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। आप मेंटली और फिज़िकली मुझे एक दिख रहे हो, और जो रिलेशनशिप है उसमें भी मुझे एक ऐसा लग रहा है इस एनर्जीज़ को देखकर बहुत पुराना रिश्ता रहा है आपका, और पहले आपके रिश्ते में ये सब चीज़ें, ये प्रॉब्लम्स, ये परेशानियाँ कुछ भी नहीं थी। आ, मतलब रिलेशनशिप आपका जो पहले वाला दिख रहा है मुझे, जो पास्ट की एनर्जीज़ यहाँ पर आ रही है, वो रिलेशनशिप आपका एक अच्छा कनेक्शन मुझे आप लोगों के बीच में होता हुआ नज़र आ रहा है, जिसमें आ, बहुत मतलब हैप्पीनेस थी, प्यार बहुत था, एक दूसरे को अंडरस्टैंडिंग अच्छी थी, और कम से कम ये जो आज परेशानियाँ हो रही हैं आपके रिलेशनशिप में, जो आपके पर्सन आपको समझ नहीं रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं और दूर हो चुके हैं, Thirdparty इन्वॉल्व है, ये सब नहीं था। कंपेरिजन ऑफ प्रेजेंट, आपका पास्ट रिलेशनशिप के लिए रिलेशनशिप के उससे ज़्यादा बढ़िया था, मतलब प्रेजेंट से बेहतर था पास्ट आपका, ऐसा दिख रहा है मेरे को। I don't know resonate कर रही है कि नहीं, करे तो ही देखिएगा। काम काज पर बहुत असर पड़ रहा है आपकी, जो मैं देख पा रही हूँ, आपके वर्क पर, आपके काम पर, या आपकी किसी भी चीज़ में आप इस समय आगे नहीं बढ़ते हुए दिख रहे हो, मतलब स्ट्रेस हो रहा है और परेशानियाँ बहुत ज़्यादा शो हो रही हैं। काम पर फोकस नहीं कर पा रहे हो, मेंटली स्ट्रेस ले रहे हो।
काम पर फोकस नहीं कर पा रहे हो। आपका ये जो डेली रूटीन है ना वो आपका चेंज हो गया है। आई थिंक एनर्जीज को देखकर ऐसा लग रहा है पूरे डेली रूटीन या डेली लाइफ जो थी आपकी, मतलब एक टाइम टू टाइम आपकी हर चीज़ें मेंटेन होती थी और वो चीज़ें ना होकर अब एकदम से ना अब सब अस्त व्यस्त हो जाता है ना, एकदम डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि माइंड ही नहीं लग रहा है कहीं पर भी। ऐसा मैं देख रही हूँ, माइंड किसी और जगह नहीं लग रहा है, सिर्फ आप सिर्फ आप पर्सन के बारे में सोच रहे हो और फोकस आपका उनके साइड ही हो रहा है, उस तरफ ही हो रहा है। आपके पर्सन की लाइफ में भी चेंजेस दिख रहे हैं, उनके लाइफ में मुझे काफ़ी ज़्यादा चेंजेस दिख रहे हैं और उनकी लाइफ भी पहले से बहुत डिस्टर्ब मेरे को दिख रही है। आपके पर्सन की लाइफ पहले से काफ़ी डिस्टर्ब दिख रही है। सबसे पहले चीज़ तो मुझे यहाँ पर यही दिखाई दे रहा है कि वो पहले जैसे बिल्कुल भी नहीं रहे, जैसे पहले थे, पहले की तरह जो उनका आ, जो पहले की तरह जो उनका बिहेवियर था या पहले की तरह जो वो बात करते थे, लाइक वो सब चीज़ें नहीं, उस तरह नहीं रहे हैं। इग्नोर बहुत ज़्यादा करने लगे हैं आपसे, आपको इग्नोर बहुत ज़्यादा करने लगे हैं और पलट कर बात नहीं करना या कुछ ऐसा बोल देना जिसमें कहीं ना कहीं बहुत डिस्टर्बेंस हो। मतलब आपके पर्सन भी लाइफ में प्रोग्रेस नहीं कर पा रहे हैं, उनका भी वर्क मुझे लग रहा है काम पर इफेक्ट पड़ रहा है, स्ट्रेस बहुत है, टेंशन बहुत है, परेशानियां बहुत हो गई हैं, उलझनें बहुत हैं। आपकी लाइफ में मुझे एक अच्छी एनर्जीज़ को आते हुए दिख रही हूँ मैं, एक अच्छी एनर्जीज़ को मैं आते हुए देख रही हूँ। आपके लाइफ में ना एक बिग चेंज आने वाला है, उस चेंज के लिए आप रेडी रहें। वो चेंज आपकी लाइफ को बदलने वाला है, आपके रिलेशनशिप में एक नई ऊर्जा भरने वाला है, एक नई न्यू वाइब्रेशन आपकी लाइफ में आएगी, एक न्यू एनर्जीज आपकी लाइफ में आएगी, जिसमें कहीं ना कहीं आप जो चीज़ें खो चुके हो, ठीक है, जो खो चुके हो, मतलब जो भी खो चुके हो, आप क्या खो चुके हो, प्यार खो चुके हो उनका, अपना पास्ट खो चुके हो उनका, पहले जैसा बिहेवियर खो चुके हो, रिश्ता टूट चुका है, या आपका करियर में बहुत लॉसेस हो चुके हैं और फाइनेंस में एकदम लॉसेस हो चुके हैं करियर में, या कुछ भी ऐसी चीज़ जो आपने खो दी है और आप चाहते हो कि हाँ भाई प्लीज़ गॉड यूनिवर्स में सब कुछ अच्छा हो जाए या सब बेस्ट हो जाए, तो ऐसी सिचुएशन या ऐसी कंडीशन आपके लाइफ में चेंजेस हो रहे हैं, आने वाले हैं, रिसीव करने के लिए रेडी रहें।
वक्त बदलने वाला है, आपका अच्छा वक्त आने वाला है। न्यू बिगनिंग हो सकती है आपके उस पर्सन के साथ इस समय इन्वॉल्व है Thirdparty और पूरी तरीके से आपका रिश्ता ख़राब हो चुका है। अब उस उस रिलेशनशिप में एक न्यू चेंजेस आ रहे हैं जो कि आपके लाइफ को आ, मतलब आ, फ्यूचर तक लेकर जाएंगे पार्टनर के साथ। देखिए ये जो पर्सन है इनकी एनर्जीज भी मुझे यहाँ पर मिल रही है, मूव ऑन नहीं करना चाहते हैं ये आपसे, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ प्रेशर और बर्डन की वजह से ये आपसे मूव ऑन कर रहे हैं। लेकिन एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है कि ये उस एनर्जीज से निकल जाएंगे और आपके पास प्रॉपर तरीके से आएंगे। किसी भी रिश्ते के लिए आप इस tarot card इस tarot card या candle wax reading को देख सकते हो, रिलेशनशिप कोई भी हो सकता है। देखिए बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो आपके पार्टनर आपसे छुपा रहे हैं, सच छुपा रहे हैं, मतलब कहीं ना कहीं वो सच्चाई नहीं बताने को तैयार हैं आपको, सच्चाई नहीं बता रहे हैं आपको। सच यहाँ पर ये दिख रहा है मुझे कि वो प्यार आपसे बहुत करते हैं, लेकिन वो अपने प्यार को ही छुपा रहे हैं, क्योंकि थर्ड पर्सन या फैमिली इन्वॉल्वमेंट की वजह से वो इन सब चीज़ों को छुपा रहे हैं, वो आपको हाइड करके रख रहे हैं, वो आपसे नहीं बताना चाहते हैं कि वो उनकी फीलिंग्स, भावनाएं कितनी ट्रू हैं आपके लिए। वो उल्टा बोलेंगे आपसे, ऐसा tarot, ऐसा यहाँ पर एनर्जीज मिल रही है। मतलब क्योंकि उनको कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा मतलब डिस्टर्बेंस हो रहा है, माइंड भी स्ट्रेस कर रहा है, तो कोई डिसीज़न प्रॉपर तरीके से सही से ले नहीं पा रहे हैं। हालांकि आपके पर्सन आपको याद करते हैं, आपसे मिस करते हैं, आपसे जुड़ी जितनी भी चीज़ें हैं उनको भी मिस करते हैं, आपके प्यार को मिस करते हैं, आपसे साथ बात करना, मैसेजेस करना, कॉल पे बात करना, मिलना, वो सब चीज़ों को मिस करते हैं। आपसे मैंने बोला ना, आपसे जुड़ी हुई हर चीज़ों को मिस करता है आपका पर्सन। देखो ये पार्टनर जो है ना, इनकी एनर्जी जो मुझे दिख रही है, ये दोबारा से आपके प्यार को पाना चाहते हैं, दोबारा से आपके और अपने रिश्ते में, क्योंकि बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मतलब ब्लॉक कर देना, बात नहीं करना, उस तरीके से नहीं रहते हैं ये। जैसे पहले मतलब आप रूठ भी जाते थे तो ये आपको मना लेते थे, है ना। अब अब तो मतलब ऐसा हो गया है कि आप कितना ही बोलते रहो इन पर फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं है, इन पर फ़र्क पड़ता है। ये मैं वही चीज़ करने, ये शो नहीं करते हैं, लेकिन इन पर फ़र्क पड़ता है आपके प्यार का, आपके दुख स्ट्रेस का। इसीलिए जो एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है वो कहीं ना कहीं आपके पर्सन जो है वो आपके लाइफ में वापस आ, आते हुए मुझे यहाँ पर शो हो रहा है, लाइक फ्यूचर के एनर्जीज।
इस समय अगर आपका ब्लॉक कांटेक्ट है या नो कांटेक्ट सिचुएशन में है आपके पार्टनर, तो इस समय इनका बड़ा ही मतलब आपके लिए बुरा हाल कह सकते हो आप। मतलब जैसे बहुत ज़्यादा याद आना, रात रात भर जागना, सोचना आपके बारे में और आपके रिलेशनशिप को मिस करना और मन ही मन ये चीज़ों को सोचना कि नहीं मैं इस रिश्ते को नहीं तोड़ूंगा, मुझे इस रिश्ते को नहीं छोड़ना है, ये चीज़ें। फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ हैं यहाँ पर आपके रिलेशनशिप में, बहुत फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ है, मतलब कहीं ना कहीं फ्यूचर आपका साथ यहाँ पर होता हुआ दिख रहा है। सो, अभी कैंडल वैक्स से रीडिंग हो गई है, अब कुछ tarot कार्ड्स ले लेते हैं, डिफाइन कर लेते हैं ये जो भी रीडिंग की है मैंने कैंडल वैक्स से, इसको डिफाइन कर लेते हैं और बाकी की सिचुएशन को भी चेक कर लेते हैं। लेकिन एक चीज़ और यहाँ पर एनर्जी यहाँ पर शो हो रही है कि Thirdparty इन्वॉल्व है, लेकिन Thirdparty मुझे आपके रिश्ते से जाती हुई दिखाई दे रही है। इस एनर्जीज़ को मैं यहाँ पर ले रही हूँ और ये एनर्जीज़ मेरे पास अभी रिसेंटली आई हुई है कि कोई थर्ड पर्सन है जो कहीं ना कहीं इस समय इन्वॉल्व तो है वो आपके रिलेशन को तोड़वाने में, लेकिन एनर्जीज़ यहाँ पर Thirdparty और आपके पर्सन के बीच में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन बता रहा है। एनर्जीज मतलब Thirdparty और पर्सन के बीच में नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन या उन दोनों के बीच में आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग होना, झगड़े होना, और क्योंकि बहुत ज़्यादा दबाव में आपके पर्सन अब नहीं रह पाएंगे, उनकी एनर्जीज यहाँ पर ये कह रही है। आ, उनका जो प्यार है, उनकी जो फीलिंग्स हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा मतलब इस समय दिख रही है, मुझे शो हो रही है। कार्मिक रिलेशनशिप यहाँ पर Thirdparty के साथ दिख रहा है, जो कि फ्यूचर तक यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ नहीं है उस रिलेशनशिप के जाने की। एनर्जीज आप दोनों को मिलाने के लिए वर्क कर रही है, डिवाइन कनेक्शन है। एनर्जीज ने वर्क करना शुरू कर दिया है। जब एनर्जीज वर्क करना शुरू कर देती है तो ये समझ लीजिए कहीं ना कहीं आपका मिलन होने वाला है, तो आपका पर्सन के साथ आपका मिलन होने वाला है। यहाँ पर एनर्जीज वर्क कर रही है, बॉर्न हो रही है, जो कि मैं देख रही हूँ। अभी tarot card से थोड़ी सी रीडिंग कर लेते हैं, डिफाइन कर लेते हैं, जितनी भी रीडिंग की है उसको डिफाइन कर लेती हूँ मैं, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। सो, यहाँ पर tarot card से डिफाइन कर लेते हैं, जो भी एनर्जीज़ को मैंने रीड किया है उस एनर्जीज़ को tarot card से डिफाइन करेंगे कि आगे के टाइम की क्या एनर्जीज़ होने वाली हैं आप दोनों के बीच की, आगे की सिचुएशन आपकी क्या होने वाली है। सो, यूनिवर्स से सबसे पहले मैं प्रेयर करूँगी, प्रार्थना करूँगी कि जो भी लोग मुझे सब्सक्राइब करते हैं या जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, यूनिवर्स प्लीज़ यूनिवर्स उनका रियूनियन हो जाए। मैं प्रार्थना करती हूँ आपसे कि उनका रियूनियन हो जाए यूनिवर्स, सो प्लीज़ गाइड करें। सो, यहाँ पर एनर्जीज क्या आ रही हैं देख लेते हैं।
जस्टिस का कार्ड आ रहा है तो कहीं ना कहीं जो tarot card में एनर्जीज़ को मैं देख रही हूँ, जस्टिस की एनर्जीज़ यहाँ पर शो हो रही है और कहीं ना कहीं आप दोनों के बीच में इस समय की जो स्थिति है वो काफ़ी ज़्यादा मुझे डिस्टर्ब दिख रही है, ठीक है। और लेकिन मेन चीज़ क्या हो रही है ना कि जो भी प्रॉब्लम्स आपके बीच में हो रही हैं, जो स्टक एनर्जीज़ हो रही हैं या जो आपके पर्सन इस समय आपको नहीं सुन रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ Thirdparty की बातों को सुन रहे हैं, उन्हीं को अंडरस्टैंड कर रहे हैं, उन्हीं को समझ रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि चीज़ें इस समय का जो है ना वो अटकी हुई है। और लेकिन ये जो अटकाव है, जो स्टक एनर्जीज़ है, ये सम टाइम्स के लिए, बहुत ही कम टाइम के लिए है, ये एनर्जीज़ यहाँ से क्रॉस हो जाएगी। तो इस एनर्जीज़ को क्रॉस होने के लिए थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है, यहाँ पर सेल्फ लव करने की भी ज़रूरत है, क्योंकि मुझे इस एनर्जीज़ को देखकर ऐसा लग रहा है कि आप खुद को बिल्कुल भूल चुके हो, तो खुद को भी याद रखो कि मैं भी हूँ कुछ, है ना। तो दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर जो राशियाँ मेरे को वाइब्रेट हो रही हैं वो राशियाँ मैं बताना चाहूँगी। राशियों की एनर्जीज़ यहाँ पर जो मुझे मिल रही है वो एक्वेरियस है, वर्गो है, कैप्रिकॉन है, टॉरस है, जेमिनी है, लिब्रा, पाइसेस, लियो एंड कैंसर की एनर्जीज़ यहाँ पर आ रही है, ठीक है। सो ऑलमोस्ट जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ राशियाँ तकरीबन मोस्टली राशियाँ हैं, एक आध मेरे ख्याल में नहीं होगी तो नहीं होगी, लेकिन है। रिलेशनशिप आपका इस समय पर ग्रोथ की उस पर जा रहा है, आप ये समझ लीजिए ग्रोथ का जो एनर्जीज आ रही है रिलेशनशिप के लिए वो यहाँ पर दिख रही है। आप ब्लॉक कम्युनिकेशन या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन वाले जितने भी लोग हैं, मैं यहाँ पर बोलूँगी कि आपके रिलेशनशिप में मुझे ग्रोथ होती हुई दिख रही है। तो कहीं ना कहीं जस्टिस है, बैलेंस बन रहा है, जस्टिस है, आप देख रहे हो यहाँ पर। और ये जो जस्टिस है जो क्योंकि आपके जो पार्टनर हैं, आप इस चीज़ को समझ लीजिएगा, वो खुद अपनी जो प्यार है वो आप अपने आप को आपसे दूर नहीं कर सकते हैं। एनर्जीज़ यहाँ पर ये कह रही है, ठीक है। मतलब एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग जो सिचुएशन मैं देख रही हूँ उसमें कहीं ना कहीं आपके पार्टनर भी आ, आपको लेकर बहुत ज़्यादा मतलब स्ट्रेस में है, आपको लेकर बहुत ज़्यादा लविंग एंड केयरिंग एनर्जीज़ में है, तो वो खुद आपको अपने से दूर नहीं कर सकते हैं। उनकी एनर्जीज़ यहाँ पर बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे आ रही है कि वो केयरिंग या लविंग या बहुत ज़्यादा केयरिंग है, लविंग है, या बहुत ज़्यादा मतलब कहीं ना कहीं आपको मिलाने की तरीके से प्रोसेस हो रहा है एनर्जीज़ का। तो ये एनर्जीज़ आपको मिलाएगी। दूसरी चीज़ खुद पर थोड़ा सा वर्क, इनर वर्क करना पड़ेगा आपको, उस पर आप फोकस नहीं कर रहे हो, मतलब बहुत ज़्यादा निगेटिव नहीं होना है, क्योंकि जितना आप निगेटिव होगे उतनी ही चीज़ें आपसे दूर होती जाएंगी। बेस्ट, गुड है ना, ये सारी चीज़ें दूर हो जाती हैं जब हम बहुत ज़्यादा निगेटिव होते हैं। पॉजिटिव रहने की ज़रूरत होती है, क्योंकि जब एनर्जीज़ में पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं तो फिर अगर आप पॉजिटिव नहीं रहोगे तो वो चेंजेस आपके साथ कैसे जो हैं वो कनेक्ट करेंगे। I hope so आप अंडरस्टैंड कर रहे होगे मेरी बात को। तो सेल्फ लव एंड खुद को प्रोटेक्ट भी करें, है ना। एंड पॉजिटिव की तरफ ज़्यादा फोकस करें, पॉजिटिव एनर्जीज की तरफ ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि जो ग्रोथ और जो चेंजेस मैं देख रही हूँ, न्यू बिगिनिंग मैं देख रही हूँ आपके पर्सन के साइड से, क्योंकि बहुत कुछ चीज़ें ऐसी हैं ना जो मैं पहले बता चुकी हूँ आपको कि वो आप खो चुके हो अपनी लाइफ में, लेकिन आप दोबारा से पाने का टाइम है, आप ऐसे समझ लीजिए खोई हुई चीज़ें आपकी लाइफ में दोबारा से पाने का टाइम है आपका। So dear guys, I hope so connect की होगी मेरी tarot card reading. Personally guidance tarot card reading के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं, नंबर वीडियो पर मिलेगा, वहाँ से लेकर आप अपना नेम प्लेस दे सकते हैं। बर्थ डिटेल है तो अच्छी बात है, नहीं है, बहुत से लोगों के पास नहीं होती है बर्थ डिटेल, तो आप नेम प्लेस अपना दे सकते हैं। जन्म स्थान मतलब जो जन्म का स्थान है जहाँ पर आप बॉर्न हुए हैं, और नेम तो बेटर रहेगा। एंड मेरी जो सपोर्टिंग टीम होगी वो आपको अपॉइंटमेंट दे देगी, देन आप मुझसे बात कर सकते हैं। Take care, bye bye.